दोस्तों मैं सौरमली का आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ आज Mix GK में हम देखेंगे Top 25 ऐसे Question Answers चोकी बहुत बार repeat होते हैं दोस्तों इस वीडियो को पूरा end तक देखना और 25 में से आप लोग कितने Questions के Answers सही कर पा रहे हैं अपना Score Comment Box में जरू बतेगा चलिए शुरू करते हैं पहला Question है नागरजुन सागर प्रोजेक्ट किस नदी पर इस्तित हैं आपको हरे Question का आंसर दोस्तों Comment Box में जरू बताना है तो जल्दी से इस Question का आंसर Comment Box में बताईए देखें नागरजुन सागर प्रोजेक्ट किस नदी पर इस्तित है तो मेरे प्यारे दोस्तों इस Question का राइट आंसर हैगा क्रिश्णा नदी पर यानि कि D. राइट आंसर हो जाएगा I hope कि आप सबने भी यह आंसर लगाया होगा दूसरा Question आता है बीडी सावर करने 1904 में अभिनाव भारत की स्थापना कहा की है जल्दी से आंसर बताईए आपको हर एक Question में दोस्तों 3-4 सेकिन का समय मिलेगा ताकि आप उस Question को जो आंसर है वो Comment Box में बता सके तो बीडी सावर करने 1904 में दोस्तों अभिनाव भारत की स्थापना कहा की है तो राइट आंसर हैगा लंदन में यानि की C राइट आंसर हो जाएगा तीसरा Question आता है टीका करन की खोज किसने की मेरे प्यारे दोस्तों टीका करन की जो खोज है वो किसने की है जल्दी से आंसर बताईए मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हैगा Edward Jenner ने यानि की Option ए राइट आंसर हैगा Question No.4 आता है पीलिया रोग से संबंदित अंग है Comment box में आंसर आना चाहिए बही सबीगा पीलिया रोग से संबंदित अंग कोन सा है तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा यकरत यानि की Option ए राइट आंसर हो जाएगा Question No.5 आता है अकबर ने जजिया कर की समापती किस वर्स की दोस्तों अकबर ने जजिया कर की समापती किस वर्स की तो राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों इस Question का राइट आंसर रहेगा 1564 में यानि की डी राइट आंसर हो जाएगा वई ठीक है अगर आप लोग किसी भी वीडियो का पीडियाप डाउनलोड करना चाहते हैं तो Only Top Study एप को डाउनलोड करिए 5 स्टार की दोस्तों रेटिंग करिएगा इसके बाद आपको सारी यूटूब की जो वीडियोज है उनकी पीडियाप फिरी में मिलना है स्टार्ट हो जाएगी डेली करेंट फिर की पीडियाप भी मिल जाएगी और जो अपडेट्स और भी बहुत सारी चीज़े हैं Only Top Study एप पर जो आपको फिरी ओप कोस्ट मिल जाती है जो हमारी masterpedia पे दोस्तो 6000 के question answers की जिसमें आपको सारे subject अच्छे से cover कराएगे हैं ये हमारी paid pedia पे 1.500 रुपे में आपको मिलती है और हमारी website से आप इसको ले सकते हैं वैसे मैंने इसका link नीचे description box में भी दे दिया है या फिर हमारे whatsapp नंबर से भी ले सकते हैं अगर आपक होकी मैज का समय सीमा कितने मिनट निर्धारित किया गया है very very important mark कर लेना जो अभी exam चल रहा था दोस्तो एससी का उसमें question पूछा गया था very very important question है तो मैं आसा करता हूं कि आप सभी ने इसका answer comment box में बता दिया होगा इस question का right answer हैगा 70 मिनट दोस्तो यानि कि C right answer हो जाएगा question number 7 आता है रास्टिय रोजगार गरेंटी योजना का सुभारम किस वर्स हुआ था तो रास्टिय रोजगार गरेंटी योजना का जो सुभारम है वो किस वर्स में हुआ था तो right answer is फटा फट बता दिजे वई 2006 में यानि कि C right answer हो जाएगा अगला question आता है गैसो के दाब को किस यंतर से मापा जाता है दोस्तो गैसो के दाब को किस यंतर से मापा जाता है तो right answer is बिल्कुल सही मेनोमेटर से यानि कि दोस्तो option A right answer हो जाएगा वई अगला question आता है सुभास चंद्र बोस हवाई अड़ा कहा परिस्तित है जल्दी से आंसर बताईए तो right answer is कोलकता यानि कि B right answer हो जाएगा वई अगला question आता है मद्यपर्देश का उच न्याले कहा परिस्तित है मेरे प्यारे दोस्तो मद्यपर्देश का उच न्याले कहा परिस्तित है तो इस question का right answer क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों जबलपूर में है यानि की C right answer हो जाएगा अगला कोशन आता है इपसीन का निर्मान दोस्तों कहा पर होता है जल्दी बतेए तो ये होता है अगनास्य में यानि की option B right answer हैगा बहुत अच्छा कोशन है कई बार आता है एक्जाम में अगला कोशन आता है इबादत खाना की इस्थापना अकबर के दुआरा कब की गई दोस्तों right answer क्या रहेगा 1575 में यानि की D right answer हो जाएगा बहुई अगला कोशन आता है युनेस्को का मुख्याले कहा परिस्थी थे फटाफट answer जरूर बताया करें मैं बहुत बोलता हूँ answer बताने के लिए उसके बावजूद भी बहुत कम student ऐसे हैं जो answer करते हैं जब तक आप answer नहीं करेंगे practice नहीं करेंगे तो उस्तों मज़ा नहीं आनेगा है आपको test लगाने में पॉलेटी, जोग्रफी, साइंस सब कुछ अलग-अलग प्लेइलिस्ट में दिया गया है आप description box में चेक कर सकते हैं इस question का right answer है परिस यानी की B right answer हो जाएगा वई अगला question आता है नरेगा का नामकरण मनरेगा किस वर्स किया गया बहुत important है यह जो अभी एक्जाम चल रहे है न दोस्तो रिसेंटली जितने भी एक्जाम हो रहे है उन पर आधारित ये सारी वीडियो लेके आ रहा हूँ क्योंकि जो pattern पूछे जा रहे हैं जिस pattern के question answers वही कराने का मज़ा है तो इस question का दोस्तो right answer क्या रहेगा पिल्कुल सही उत्तर क्या है 2009 में अगर आप लोगोंने b right answer लगा है very very important question है या दखना पंदरवा question है भारत में cement का पर्थम कारखाना 1904 में कहां इस्थापित किया गया था दोस्तो पहुत ही जबरदस्त जल्दी बता दीजे भाई कहां पर लगा था पहला cement का कारखाना सब ने answer कर दिया मदरास दोस्तो right answer रहेगा यानि कि C is the right answer अगला question आता है Victoria द्वीब किस महासागर में इस्थित है जल्दी बताईगा देखे Victoria द्वीब किस महासागर में इस्थित है तो right answer इस परसांत महासागर में यानि कि option दोस्तो A right answer हो जाएगा question number 17 है राष्टिय राजमार्ग वन किन दो सहरों को जोडता है जल्दी बताईगे राष्टिय राजमार्ग वन किन दो सहरों को जोडता है दोस्तो right answer इस दिल्ली और अम्रतसर को यानि कि B right answer हो जाएगा question number 18 है मजदूर दिवस परतियक वर्स किस तिथी को मनाया जाता है फटा फट आंसर बतिए मजदूर दिवस परतियक वर्स किस तिथी को मनाया जाता है दोस्तों जल्दी से आंसर बता दीजे एक मही को मनाया जाता है दोस्तों यानि कि B right answer हो जाएगा और वीडियो को थोड़ा like वाइक भी कर दिया करें अपने दोस्तों के साथ में भाई बेन के साथ में सेयर कर देख रहें काफी मेहनत से वीडियो बना रहे हैं तो विदुद्धारा का एसाई मातरक मेरे प्यारे दोस्तों हो जाएगा एमपियर यानि की B right answer हो जाएगा भी कोशन नमबर 20 है वर्तमान समय में भारत सरकार को कि सेत्र से सबसे ज्यादा आए हो रही है जल्दी बतेिया तो मेरे प्यारे दोस्तों right answer हेगा देखे मैंने बताया था पर्तम दुद्धर तिर्थय ते ये तीन चेत्र होते हैं ठीक है तो यहां पर तिर्थय चेत्र में क्या आता है दोस्तों जो service sector है वो तिर्थय चेत्र में आता है तो यह आपको यह दखना है से भारतिय सरकार को दोस्तो, यहां से सब ज़्यादे इनकम होती है, तो right answer is C, यह बहुत बार exam में repeat होता है दोस्तो question, अगला question आता है, spring घड़ी में कौन सी उर्जा होती है, बता ही जल्दी, दोस्तो, spring घड़ी में कौन सी उर्जा होती है, तो right answer is, इस तीज उर्जा यानि की right answer is B, तो यह आपको याद रखना है, question number 22 है, अकबर द्वारा फतेपुर सीकरी की स्थापना किस वर्स की गई, तो right answer is, पंदरा सो कहात्तर में दोस्तो, यानि की B right answer हो जाएगा, next question आता है, भारत का पहला, पाइलेट रहीत यान का नाम क्या है, भारत का पहला, पाइलेट रहीत यान का नाम क्या है, दोस्तो, right answer is, बिल्कुल सही है, लक्षे है दोस्तो, यानि की C right answer हो जाएगा, Q24 है सोनार का प्रियोग किसके द्वारा किया जाता है दोस्तो सोनार का प्रियोग किसके द्वारा किया जाता है तो राइट आंसर इस नो संचाला को द्वारा किया जाता है दोस्तो सरम संगठन का मुख्याले कहा इस्थित है तो राइट आंसर इस जनेवा यानि कि यह option दोस्तो C राइट आंसर हो जाएगा यह आपको याद रखना है अब एक question मैं आप लोगों से पूछता हूँ सबसे पहले तो अपना score बता दीजिए 25 में से क्या score रहा है और एक question बताएगा दोस्तो गैसो के दाब को किस यंतर से मापा जाता है यह आपके लिए एक test question है तो जल्दी से आंसर बता देना और दोस्तो इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का पीडियाप डाउनलोड करना चाहते हैं तो only top study आपको डाउनलोड कर लेना और 5 star की जैसे ही आप रेटिंग कर दोगे तो आपकी सारी पीडियाप दोस्तों मिलना स्टार्ट हो जाएगी ठीक है सारी पीडियाप आपको फिरी मिल जाएगी और ये धीरे धीरे और जादा पीडियाप आजाएगी आपके पास जब आप 5 star की रेटिंग कर देंगे अगर आपको एक साथ में 6000 कोशन आंसर्स की पीडियाप चाहिए जो हमारी paid पीडियाप दोस्तों तो 150 रुपीज में आप इसको purchase कर सकते हैं इसमें complete history है, geography है, quality, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, statistics, सारी चीज़े में आपको मिल जाएगी पूरा syllabus है मतला भी है समझ लीजे आप इसको आप हमारी website या WhatsApp नमबर से purchase कर सकते हैं लिंक नीचे description box में मिल जाएगा और चैनल पर नए हैं तो subscribe करिए, bell icon को जरूर ओन रखिए ताकि आगयान वाली कोई भी वीडियो आप से मिसना हो और आप सारी वीडियो को देखते रहें वीडियो को like share भी कर दिया करें थेंक यू सो मच, bye bye everyone, take care